हे दोस्तों, मैं हूं neeraj, आप देख रहे हैं Ghar ki rasoi। Ghar ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने patta gobhi, मटर और आलू की स्वादिष्ट और सिंपल सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम अक्सर घर पर बनाते भी हैं। तो चलिए दोस्तों, इसकी शुरुआत करते हैं। पर उसके पहले मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों क्या करना है, हमें ले लेना है मटर। देखिए मटर है, उसे मैंने धोकर अच्छे से ले लिया है और उसके बाद आलू को, दो मीडियम साइज़ के आलू को छीलकर धोकर ले लिया है और patta gobhi को भी धोकर ले लिया है। उसके बाद आलू को मैं बीच से कट कर दूंगी कुछ इस तरह से। अगर आपके पास बड़े साइज़ के आलू हों, आप इसे चार पीस में कट करें या फिर आप इसे छोटे पीसेस अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं। पर ऐसे देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, तो मैं इसे दो पार्ट में कट कर रही हूँ और मैंने डाल दिया कुकर के अंदर। अब हम क्या करेंगे, patta gobhi को भी कट कर लेंगे। ज़्यादा बड़ा-बड़ा काटेंगे, एकदम महीन पतला काटने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसे बॉईल करेंगे तो कुछ इस तरह से हमें कट करना है। देख लीजिए काफ़ी आसानी से हो जाती है। बस आपको हार्ड वाला पोर्शन अलग कर देना है। जो देखिए कुछ इस तरह से डंठल वाला जो पार्ट होता है अलग कर देना है। अगर आप उसे भी यूज़ कर रहे हैं तो आप उसे कुछ पतला पतला कट कर लें या फिर आप उसे मोटा वाला पार्ट को हटा ही दें तो अच्छा रहेगा। देखिए मैं बड़े-बड़े पीसेस कुछ इस तरह से कट कर रही हूँ, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, काफ़ी आसानी से कट हो जा रही है और ईजिली हो भी जाता है। तो इस तरह मैंने सारी कटिंग कर लिए, मोटा वाला भाग को मैंने अलग कर दिया, इसे हम सब्जी में यूज़ नहीं करेंगे। देखिए काफ़ी आसानी से कटिंग हो रही है। सारी कटिंग करने के बाद हम patta gobhi को कुकर में डाल देंगे बॉयल होने के लिए। आसानी से कटिंग हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। मैं इसे इस तरह भी कट कर ले रही हूँ जिससे हमें कुकर में डालने में सुविधा हो। तो कटिंग आपको जैसी भी आपको हो कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे ही काटें। हमें पीसेस पतला नहीं करना है, बस इसका हमें ध्यान रखना है। सारी कटिंग हो गई है, अब हम इसे कुकर में डाल देंगे जिससे ये बॉयल हो जाए। कुकर में डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे करीबन करीबन डेढ़ गिलास पानी, क्योंकि पानी से बॉयल होगा और इसमें अपना पानी नहीं होता है तो हमें इसमें पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत है। अक्सर साग वगैरह में हम कम पानी डालते हैं, पर patta gobhi में हमें पानी ज़्यादा डालनी पड़ेगी क्योंकि इसमें आलू भी है, तो आलू बॉयल होने में टाइम लगता है, तो पानी हमें डेढ़ गिलास यूज़ करना है। Patta gobhi को ऊपर और आलू को नीचे रखना है जिससे आलू जल्दी बॉयल हो जाए। फिर डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, दोनों में हमें नमक डाल देना है, मटर में और पत्ता गोभी में मैंने मटर को बॉयल करने के लिए एक कप पानी यूज़ किया है। अब दोनों को गैस के ऊपर रख देंगे और बॉयल होने देंगे, जिससे मटर थोड़ा सख्त है, सॉफ्ट हो जाएगा। पत्ता गोभी भी अच्छे से पक जाएगी, आलू भी बॉयल हो जाएगा। देखिए आलू और पत्ता गोभी अच्छे से बॉयल हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, किसी स्ट्रेनर में इसके पानी को अलग कर देंगे। पानी को यूज़ नहीं करेंगे बल्कि इसे फेंक देंगे। मटर वाला पानी फेंकने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। तो देखिए हमारा मटर भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। चेक कर लेते हैं, सॉफ्ट हो चुका है तो इसे हम साइड में रख देते हैं और अब गैस पर रख देते हैं एक कढ़ाई गर्म करने के लिए। कढ़ाई में ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे फ़िलहाल। तो अभी क्या करना है, हमें आलूओं को जो हमने बॉईल करके लिया था उसे अलग कर देंगे। तो कैबेज से दोनों को अलग कर देना है, पत्ता गोभी अलग, आलू को अलग कर देना है, क्योंकि हमें आलू को फ्राई करना है। आलू को बड़ा पीसेस में कट करने से देखने में अच्छा लगता है, तो मैंने इसे बड़ा पीसेस लिया है, आप चाहें तो छोटे भी कर सकते हैं। तो इस तरह मैं इसे क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा तेल डालकर, तेल ज़्यादा नहीं लगेगा, अच्छे से इसे हम चारों तरफ से फ्राई कर लेंगे जिससे सुनहरा हो जाए। उसके बाद हम आलू को निकाल लेंगे और जो गोभी है, पत्ता गोभी, उसे हम इस तरह से प्रेस करेंगे हाथों से, जिससे उसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, जिससे स्वाद अच्छा लगता है। तो अच्छे से हाथों से प्रेस कर देंगे। अगर हाथों से प्रेस ना करना चाहे तो आप किसी कपड़े में डालकर इसे पानी को अलग कर सकते हैं। तेल मैंने एक्स्ट्रा नहीं यूज़ किया है, जो तेल बचा हुआ था आलू फ्राई करने के बाद उसी में मैं मीडियम फ्लेम में इसे अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। तो दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी एब्जॉर्ब हो जाए और अच्छे से ये भून जाए। तो इसे भी हम बाहर निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हमें डाल देना है सरसों का तेल। मैं सारा कुकिंग सरसों के तेल में ही कर रही हूँ, इससे स्वाद अच्छा लगता है। अगर आप दूसरा तेल यूज़ करना चाहें, कोई भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है, उसमें डाल दिया है गोटा जीरा, कुछ खड़े गरम मसालों को जैसे तेज़ पत्ता, खड़ी लाल मिर्च और कटा हुआ प्याज। दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज था, उसे हम सुनहरा भूनेंगे। तो प्याज जब तक भुन रहा है तब तक हम क्या करेंगे, सात से आठ लहसुन की कलुओं कलियों को, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को और एक इंच अदरक के टुकड़े को कट करके मिक्सी के जार में पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो सारा पेस्ट तैयार करने के बाद देखिए हमारा प्याज भी अच्छे से भुन चुका है, तो पेस्ट को इसमें डाल देना है और उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें कुछ मसालों को। प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाए, फ्लेम को मीडियम करके टमाटर, अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और अब हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए और एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर। उसके बाद हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है जिस तब तक जब तक मसालों से तेल अलग ना हो जाए। एक्स्ट्रा स्वाद के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी भी ले लिया था। मसालों से जब तेल अलग होने लगा तो अब हमें डाल देना है स्वादानुसार नमक।
उसके बाद एक छोटा चम्मच garam masala पाउडर और इसे अच्छे से मिलाएंगे। उसके बाद डाल देंगे गोभी आलू को। गोभी आलू को अच्छे से मिलाने के बाद हम डाल देंगे मटर जो हमने पहले से बॉईल करके रखा था। सारी चीज़ों को एक दूसरे में अच्छे से मिला लेंगे। हल्का सा मिलाने के बाद धनिया पत्ता डालकर थोड़ी देर कर ढककर छोड़ देंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर मटर आलू में अच्छे से आ जाए। तो दो से तीन मिनट ढककर इसे हम छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट बाद ढक्कन को हमें खोल देना है। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएगी और फ्लेवर भी अच्छे से एक दूसरे में आ जाएगा, तो स्वाद काफ़ी अच्छा लगता है। देखिए हमारा सब्जी कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे रोटी के साथ, पराठों के साथ, पूड़ी के साथ खाएं तो ये काफ़ी अच्छी लगती है। आशा करती हूँ रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो लाइक भी ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है मैंने वीडियो अच्छी बनाई। आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो चैनल के साथ ज़रूर बने रहें, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय भारत, जय हिंद, थैंक यू।